हेलो दोस्तों, Readers Books Club में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Transcendence my spiritual experiences with Pramukh Swamiji book के बारे में, जिसे doctor APJ Abdul Kalam ji ने लिखा है, जो Pramukh Swamiji के साथ उनके Spiritual Experiences को बताते हैं। Doctor APJ Abdul Kalam sir हमारे देश के राष्ट्रपति और एक साइंटिस्ट रह चुके हैं। उन्होंने अपने जीवन में बहुत सारी बड़ी-बड़ी उपलब्धियां हासिल की हैं। इस किताब में वो बता रहे हैं कि जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए वो Pramukh Swamiji के साथ कैसे कनेक्टेड रहे। Abdul Kalam सर और Pramukh Swamiji की पहली मुलाकात 30 जून 2001 को नई दिल्ली में हुई थी। उनसे पहली बार मिलते ही कलाम सर काफी ज्यादा प्रभावित हो गए थे। उनका जीवन बहुत ही सिंपल और शांतिपूर्वक था। वो बहुत ही साधारण तरीके से अपना जीवन व्यतीत करते थे और सिंपल से कपड़े पहनते थे। ज्यादा धन दौलत भी अपने पास नहीं रखते थे। वो कहते हैं कि इसका श्रेय Pramukh Swamiji को ही जाता है। उन्होंने इस कला को उन्हीं से सीखा है। Abdul Kalam सर का जन्म रामेश्वरम के एक मुस्लिम परिवार में हुआ था। उनके पिताजी हर शाम को मंदिरों में पुजारियों के साथ बैठकर चाय पिया करते थे और दिन के मुद्दों पर चर्चा किया करते थे, जिसकी वजह से उनके अंदर spirituality की भावना बचपन से ही जागी थी और वो बचपन से ही इस चीज में विश्वास रखते थे। जब वो अपने जीवन में पहली बार Pramukh Swamiji से मिले तो उनकी भावना इसके प्रति और तेज हो गई और इसके बारे में उन्होंने और जानना चाहा, जिसकी वजह से Abdul Kalam जी और Pramukh Swamiji के बीच एक अच्छी दोस्ती बन गई। तो सबसे पहले कलाम सर इस किताब में होने के एक्सपीरियंस के बारे में बताते हैं। 2001 से 2014 के बीच APJ Abdul Kalam sir Pramukh Swamiji महाराज से मिल रहे थे। इस चैप्टर में वो बता रहे हैं कि Pramukh Swami महाराज के उनके आसपास होने से उनके ऊपर कितना ज्यादा प्रभाव पड़ा था, इसलिए उन्होंने इस चैप्टर का नाम एक्सपीरियंस इन द प्रेजेंट कहा है। वो बचपन से ही spirituality से बहुत ज्यादा जुड़े हुए थे। जब वो भारत के राष्ट्रपति बने तब उन्हें प्रमुख महाराज जी के बारे में पता चला और उन्होंने उनसे मिलने की मंशा जताई। 2001 में पहली बार APJ Abdul Kalam जी स्वामी महाराज से मिले थे। Abdul Kalam जी कहते हैं कि राजनीति में उनको जितनी भी सफलता मिली है उसमें Pramukh Swamiji का बहुत बड़ा हाथ है। उन्होंने हमेशा Abdul Kalam जी को सही रास्ता दिखाया और कठिनाइयों के समय उनकी मदद की। वो कहते हैं कि अक्सर लोग spirituality को गलत तरीके से देखते हैं। वो देखते हैं कि spirituality को वो मानता है जिसको साधु संत बनना होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। spirituality को हर कोई अपना सकता है। ये हर किसी के लिए फायदेमंद है, चाहे वो स्कूल जाता बच्चा हो, चाहे जॉब करता हुआ कोई इंसान हो, चाहे घर में काम करने वाली कोई महिला हो, ये सभी के लिए फायदेमंद हो सकती है, क्योंकि spirituality से आप अपने अंदर छुपी हुई शक्ति को महसूस कर सकते हैं और अपने आप को ईश्वर से जुड़ा हुआ पाते हैं। Abdul Kalam जी बताते हैं उनकी जिंदगी में spirituality की शुरुआत तो बचपन से ही हुई थी, लेकिन असल में जब उन्होंने spirituality के ऊपर ध्यान देना शुरू किया तो वो बस अचानक से हुआ था। एक बार कलाम जी किसी बात को लेकर बहुत ज्यादा परेशान थे। वो उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं ढूंढ पा रहे थे, जिसके चलते जो साथी उनके साथ काम कर रहे थे उनके ऊपर गुस्सा करने लगे थे। वो बहुत ज्यादा गुस्से में रहने लगे थे और डिप्रेशन का शिकार हो गए थे।
तब उनको Pramukh Swamiji के बारे में पता चला और उन्होंने एक जगह पर बैठकर आधे घंटे के लिए ईश्वर का ध्यान लगाया। अपनी आंखें बंद करके उन्होंने गहरी सांसें लेना शुरू किया और कुछ देर बाद उनको बहुत अच्छा महसूस हुआ। उस समय कलाम जी को लगा कि एक ऐसी चीज थी जिसे वो अपने अंदर हमेशा मिसिंग पाते थे, लेकिन आज जब उन्होंने अपने आप को स्पिरिचुअल ताकत के साथ जोड़ा तो उनको बहुत अच्छा लगा और इसके बाद उन्होंने Pramukh Swamiji से समय समय पर मिलते रहने का मन बना लिया। अगले चैप्टर में कलाम जी बताते हैं कि अक्सर हम अपने आप को जैसा मानते हैं हम वैसे नहीं होते। इस बात को वो एक एग्जाम्पल देके समझाते हैं। वो कहते हैं कि क्लास में हर किसी को लगता है कि वो सबसे ज्यादा पढ़ते हैं और उनकी नजरों में वो सबसे ज्यादा पढ़ने वाले स्टूडेंट होते हैं, लेकिन जब एग्जाम होता है और एग्जाम के बाद रिजल्ट आता है तो पता चलता है कि उनके अलावा भी तीन लोग ज्यादा पढ़ रहे थे जिन्होंने टॉप किया है, जिसके बाद उनको पता चलता है कि उन्हें और मेहनत करने की जरूरत है। हमें कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि जो हम कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है। अगर हम अपना काम खुद ही देखकर खुश होते रहेंगे तो शायद हम सुधार नहीं कर पाएंगे। इसलिए अपने से बेहतर लोगों से फीडबैक लेना बहुत जरूरी है, वरना हम अपनी गलतियों को समझ नहीं पाएंगे और सिर्फ अपने ही भ्रम में जीते जाएंगे। अगर हम इस चीज को गौर से समझें तो आज के जनरेशन में ये सबसे ज्यादा देखने को मिलती है, जहां पर आज की जनरेशन किसी और की बात नहीं सुनना चाहती। उन्हें लगता है कि वो जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, जबकि हर वक्त ऐसा नहीं होता। कई जगह पर वो सही भी होते हैं, लेकिन कहीं पर गलत भी होते हैं। वो इस चीज को मानना नहीं चाहते कि वो गलत हैं, जिसकी वजह से अपनी गलतियों को कभी सुधार नहीं पाते और आगे जाकर लाइफ में फेलियर देखने को मिलते हैं। इसके लिए कलाम जी हमें कहते हैं कि हमेशा दूसरों की नजरों से अपने आप को देखना चाहिए। इसका मतलब होता है कि ऐसे नजरिए से देखें कि जो काम आप कर रहे हैं, क्या अगर आप देखने वाले होते तो आपको वो काम उस तरह से अच्छा लगता। अगर इसका जवाब हाँ आता है तो आप सही रास्ते पर हैं। एक और चीज उन्होंने Pramukh Swamiji से सीखी वो ये है कि शांति तभी मिलती है जब हम इसे दूसरे लोगों से बांटते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि जो भी चीजें हमारे पास हैं वो हम खुद ही रखना चाहते हैं। कुछ लोग नहीं चाहते कि उनकी नॉलेज किसी और को पता चले, लेकिन असलियत ऐसी नहीं है। कलाम जी हमेशा दूसरों की मदद करने में विश्वास रखते हैं, इसलिए उन्होंने अपना पूरा जीवन अपने देश को समर्पित किया था। वो कहते हैं जैसे ज्ञान बांटने से बढ़ता है, ठीक उसी तरह शांति भी बांटने से बढ़ती है। शांति एक ऐसी चीज है जिससे हम अपने आप में और समाज में ग्रोथ ला सकते हैं। Abdul Kalam सर ने swami ji से पूछा कि शांति का क्या मतलब है। वो कहते हैं शांति का मतलब ये नहीं है कि आप किसी पहाड़ पर जाकर बैठ जाएं तो आपको शांति मिल जाएगी या फिर आप बाबा बनकर शांति प्राप्त कर लेंगे, बल्कि शांति आपको अपने काम से मिलती है। आप जो भी काम करते हैं, अगर आप उससे खुश हैं तो आपको शांति मिलेगी।
अगर हम आज देखें तो ज्यादातर लोगों की जिंदगी में शांति नहीं है, क्योंकि जो वो कर रहे हैं या तो वो उससे बोर हो चुके हैं या फिर वो काम उनको कभी पसंद ही नहीं था, लेकिन क्योंकि उन्हें वो काम करना पड़ रहा है जिसकी वजह से अपनी जिंदगी में बिल्कुल भी खुश नहीं है, और क्योंकि वो अपनी जिंदगी में बिल्कुल खुश नहीं है इसलिए उनके मन में शांति नहीं है। उनका मन हमेशा परेशान रहता है, उन्हें कोई भी चीज अच्छी नहीं लगती और उनका दिमाग एक्टिव नहीं रहता है। Abdul Kalam जी कहते हैं कि अगर आपको लाइफ में ग्रोथ चाहिए तो अपने आप को शांत रखना होगा, अपने मन को खुश रखना पड़ेगा, वरना कभी भी कुछ अच्छा शुरू नहीं कर पाएंगे। आप जहां हैं हमेशा वहीं रह जाएंगे। Abdul Kalam जी को अपने ऑफिस में आए दिन कई अलग अलग तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था, जिसके कारण वो कभी-कभी गुस्से में आ जाते थे। लेकिन जैसे जैसे उन्होंने अपने काम को एंजॉय करना शुरू कर दिया, उन्होंने अपने काम में और स्टाफ की अच्छी चीजों की तरफ ध्यान देना शुरू कर दिया। इससे वो धीरे धीरे उस चीज को ओवरकम कर पाए और अपने काम को बेहतर तरीके से कर पाए। इस चैप्टर से मेन सीख ये है कि आपको लाइफ में जो भी काम करना है अपनी पसंद के हिसाब से करना है। इस चैप्टर में कलाम जी बता रहे हैं कि एक और बहुत जरूरी चीज जो उनको swami ji से सीखने को मिली थी वो थी confidence that we can do it. ये कॉन्फिडेंस होना कि हम कर सकते हैं। Abdul Kalam जी बताते हैं कि अपने करियर में उन्हें कई बार ऐसे चैलेंज आए जिन्हें देखकर उन्हें लगा कि ये मैं नहीं कर सकता, और उन्होंने कई बार उसे छोड़ भी दिया। लेकिन Pramukh Swamiji से मिलने के बाद उन्हें पता चला कि किसी भी चैलेंज को अपनाना कितना जरूरी होता है। swami ji समझाते हैं कि अगर आपको लाइफ में कोई चैलेंज आया और आपने उसको अपना लिया तो दो चीजें होंगी, या तो आप जीत जाएंगे या तो आप उसे हार जाएंगे। अगर आप जीत गए तो आप एक अलग लेवल पर पहुंच जाएंगे, लेकिन अगर आप हार गए तो आप उससे कुछ सीख कर जाएंगे। लेकिन अगर आपने उसको किया ही नहीं तो ना ही आप जीतेंगे और ना ही आप सीखेंगे। जहां आप थे वहीं के वहीं रह जाएंगे और आप अपने जीवन में कुछ नया नहीं सीख पाएंगे। और इतिहास में ऐसे लोग ही कुछ बड़ा कर पाए हैं जिन्होंने हर दिन कुछ न कुछ नया सीखा है। इस चीज से हमें भी ये सोचना चाहिए कि लाइफ में हर तरफ चैलेंज मिलेंगे। अगर आप चैलेंज को अपनाकर आगे बढ़ेंगे तो ज्यादा चांसेस हैं कि आप सफल हो जाएंगे। लेकिन अगर आप उन चैलेंजेस को नजरअंदाज कर देते हैं या फिर उनको कभी अपनाते ही नहीं हैं तो वहीं के वहीं रह जाएंगे। सबसे बड़ा एग्जाम्पल Abdul Kalam जी का ही है। कलाम जी बचपन से ही भारतीय सेना में पायलट बनना चाहते थे, लेकिन उनका ये सपना पूरा नहीं हो पाया। उन्होंने पायलट बनने के चैलेंज को अपनाया, लेकिन वो पायलट नहीं बन पाए। लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और लगातार कोशिश करते रहे। उसके बाद वो डीआरडीओ के सेक्रेटरी बने और आगे चलकर उन्होंने राष्ट्रपति बनने का चैलेंज अपनाया और वो भारत के राष्ट्रपति बने। कलाम जी ने अपने जीवन में कई सारे चैलेंज अपनाए और उन सभी चैलेंज से सीखकर आगे बढ़ते रहे। हमें भी अपनी लाइफ में यही करना चाहिए, चैलेंज एक्सेप्ट करने चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए, और इसी से आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा कि हम कुछ भी कर सकते हैं।
सेल्फ डिसिप्लिन ही सफलता का एकमात्र मार्ग है। Abdul Kalam जी कहते हैं, with self discipline almost anything is possible. मतलब सेल्फ डिसिप्लिन के साथ कोई भी काम मुश्किल नहीं है। Abdul Kalam जी बचपन से ही बहुत ज्यादा सेल्फ डिसिप्लिन इंसान थे। उन्हें जो काम करना होता था वो उस काम को टाइम से किया करते थे, इसलिए उन्होंने अपने जीवन में इतनी सारी उपलब्धियां हासिल की। Pramukh Swamiji से मिलने के बाद उनके सेल्फ डिसिप्लिन को लेकर और भी विचार बढ़ गए। Pramukh Swamiji कहते हैं कि सेल्फ डिसिप्लिन इंसान के अंदर के आलस को खत्म कर देता है। डिसिप्लिन का मतलब होता है वो काम करना जो आपको अभी करना पसंद नहीं है, लेकिन इस काम को करने से आप लाइफ में आगे बहुत सफल होंगे। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल हम स्टूडेंट की लाइफ से देख सकते हैं। किसी भी स्टूडेंट को पढ़ना उतना अच्छा नहीं लगता, लेकिन वो पढ़ते हैं ताकि वो एग्जाम में अच्छे नंबर ला सके। ठीक उसी तरह हमारे अंदर सेल्फ डिसिप्लिन का होना बहुत जरूरी है। आगे swami ji बताते हैं कि इंसान दो चीजों पर जीता है, एक होती है खुशी यानी कि हैप्पीनेस और एक होता है प्लेजर। लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि खुशी आपके पास लंबे समय तक रहेगी। जैसे अगर आप एक ऐसे इंसान हैं जो काफी ज्यादा मोटे हैं और पतला होना चाहते हैं, तो आपको अपना मनचाहा खाना छोड़ना होगा, एक्सरसाइज करनी होगी। अगर अभी दोनों चीजें करना आपको पसंद नहीं है जो आपको आगे चलकर पतला बनाएंगी, तो शायद आने वाले टाइम में आप और मोटे हो जाएं। वहीं चीजों का ध्यान रखने से आप हेल्दी रहेंगे। प्लेजर आपको थोड़ी सी देर के लिए महसूस होता है। एग्जाम्पल के लिए, आपको पतला होना है लेकिन आप मनपसंद खाना खाते रहते हैं और रोज एक्सरसाइज नहीं करते, तो ऐसा करते टाइम आपको थोड़ी सी देर के लिए खुशी होगी, लेकिन बाद में आप अपने आप को एक मोटा इंसान पाएंगे, तब आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए हमें इस चैप्टर में ये सीख मिलती है कि हमेशा हैप्पीनेस को महत्व दें, ना कि प्लेजर को, और एक सेल्फ डिसिप्लिन इंसान बने। अ फियरलेस लुक। इस चैप्टर में कलाम जी बता रहे हैं कि जो आप अपने मन में सोचते हैं वैसे ही इंसान बन जाते हैं। Pramukh Swamiji Abdul Kalam जी के अच्छे मित्र होने के साथ साथ एक अच्छे मेंटर भी थे। वो Abdul Kalam जी को बताते थे कि आपको हमेशा निडर रहना चाहिए, चाहे बड़ी से बड़ी मुश्किलें क्यों ना आ जाएं। आपको उस मुश्किल से कभी भी नहीं डरना चाहिए, आपको उस मुश्किल का समाधान ढूंढना चाहिए। जब Abdul Kalam जी भारत के राष्ट्रपति बने और वो भारत को बदलने के लिए नई नई नीतियां बना रहे थे, तब उनको कई सारी दिक्कतें आ रही थी और इसके लिए उन्होंने Pramukh Swamiji से बात करने का फैसला किया। तब Abdul Kalam जी का Pramukh Swamiji से सवाल ये था कि हम भारत में गरीबी कैसे दूर कर सकते हैं। भारत में गरीबी दूर करना बहुत ही मुश्किल है, मुझे नहीं लगता कि शायद ऐसा कभी हो पाएगा। Pramukh Swamiji ने Abdul Kalam जी को यही कहा था कि आपके सामने एक चैलेंज है, अगर आप इसे अपना लेंगे तो हो सकता है आप एक अलग लेवल पर पहुंच जाएं, और अगर नहीं करेंगे तो आप यहीं पर रह जाएंगे। Pramukh Swamiji की बात को मानते हुए Abdul Kalam जी ने इसे माना और उन्होंने विजन 2020 बनाया था, जिसके अंदर भारत की गरीबी को दूर करने के लिए कई सारी चीजें लिखी हुई थी।
उसमें यह भी था कि हमें हिंदुस्तान के युवाओं को नौकरी लेने से अच्छा नौकरी देना सीखना चाहिए। कलाम जी की जिंदगी में Pramukh Swamiji का बहुत बड़ा योगदान हर तरीके से रहा है। उनके राजनीतिक जीवन में भी Pramukh Swamiji ने उन्हें बहुत सारी चीजें सिखाई। आप भी इन बातों को अपनाएं कि लाइफ में कभी भी किसी भी सिचुएशन में डरे नहीं। डरने की बजाय हमें शांत होकर उसका समाधान ढूंढना चाहिए, उसी से आप आगे बढ़ पाएंगे। इस बात को कलाम जी के एग्जाम्पल से समझाते हैं। वो कहते हैं, मान लीजिए कि आपके सामने बहुत बड़ा पहाड़ है। आप दो चीजें कर सकते हैं, या तो आप अपने मन से उस पहाड़ को पार करने का विचार निकाल दें और इसे देखकर परेशान होते रहें, या फिर शांत बैठकर इस चीज का समाधान निकालने के बारे में सोचें कि उसे कैसे तोड़ा जा सकता है, जिसकी वजह से आप उस पहाड़ को पार कर पाएं। और लाइफ में हमेशा दूसरे ऑप्शन को चुनने वाले लोग हमेशा आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि इन सभी लेसन से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और हमने जो कुछ भी सीखा है आइए उसको एक बार और दोहरा लेते हैं। हमेशा आज पर ध्यान लगाना चाहिए, ना कि भविष्य की बातें सोच सोच कर परेशान होना चाहिए। आप वो नहीं हैं जो आप सोचते हैं। हमें हमेशा सेकंड पर्सन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना चाहिए। हमें अपने अंदर की गलतियों को पहचानना चाहिए। शांति दूसरों में बांटने से बढ़ती है। हमें चैलेंजेस को अपनाना चाहिए। अगर हम चैलेंजेस को अपनाएंगे तो या तो हम जीतेंगे या फिर हम कोई नई चीज सीखेंगे। लाइफ में सफल होने के लिए सेल्फ डिसिप्लिन इंसान होना बहुत जरूरी है। सेल्फ डिसिप्लिन आलस को हमसे दूर रखता है। हमें कभी भी किसी भी परिस्थिति से डरना नहीं चाहिए। अब इन सभी चीजों को अपनी लाइफ में अप्लाई करें और आगे बढ़ें। इसके साथ साथ क्या आपको पता है, in the joy of others lies our own, यानी कि दूसरों के सुख में ही अपना सुख है। इन्हीं शब्दों से अपना संपूर्ण जीवन व्यतीत करने वाले ब्रह्म स्वरूप Pramukh Swamiji महाराज का शताब्दी महोत्सव 15 दिसंबर 2022 से 15 जनवरी 2023 तक अहमदाबाद में मनाया जाएगा। ये महोत्सव बीएपीएस स्वामीनारायण संस्था द्वारा आयोजित किया गया है, जो कि एक विश्वव्यापी सामाजिक आध्यात्मिक संगठन है, जो विभिन्न सांस्कृतिक उत्सवों और सामाजिक कल्याण गतिविधियों के माध्यम से लाखों लोगों को एक ईमानदार जीवन जीने के लिए लगातार प्रेरित करने का प्रयास कर रहा है। परम पूज्य महंत स्वामी महाराज के दिव्य मार्गदर्शन में इस महोत्सव का सेलिब्रेशन भारत और विदेशों से लाखों लोगों को आकर्षित करेगा और उनमें नैतिक मूल्य को जगाएगा। यहाँ जाकर आप लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंसेस को महसूस कर सकते हैं। आप पूरे परिवार सहित Pramukh Swami महाराज शताब्दी महोत्सव का आनंद जरूर लें। धन्यवाद।